सूर्य का हमारी ओर आगमन होता है, इसको उत्तरायण कहते हैं। सूर्य हमारी ओर आ रहे हैं, उनके स्वागत के लिए मकर संक्रांति का उत्सव मनाया जाता है। वर्ष भर में सूर्य का मकर राशि प्रवेश राजयोग को प्रदान करता है, क्योंकि सूर्य दशम भाव में बली होता है और मकर राशि दशम भाव में पड़ती है और दशम भाव हमारा राज्य पक्ष है, जहाँ से हर किसी को गुडविल मिलती है, ख्याति मिलती है और तरक्की होती है। इसलिए भी हम सूर्य के आगमन के स्वागत के लिए इस पर्व को बड़े उत्साह के साथ मनाते हैं। इस वर्ष यह पर्व 15 जनवरी के दिन आ रहा है। सूर्य मकर राशि में प्रवेश करेंगे और मकर संक्रांति को एक देवी के रूप में भी पूजा जाता है, जिसका अपना एक अस्त्र शस्त्र और वाहन होता है। इस बार यह जो मकर संक्रांति आ रही विष्टिकरण के ऊपर आ रही है, जिसके लिए मकर संक्रांति का मुख्य वाहन जो होगा अश्व है, घोड़ा है, उपवाहन भी होता है जिसे हम सिंह के रूप में यहाँ पर स्वीकार करेंगे। मकर संक्रांति का जो स्वरूप का वर्णन हमें मिलता है विभिन्न पंचांगों के अनुसार, उसके अनुसार इस वर्ष यह काले वस्त्र को धारण किए हुए हैं। सामान्यतः शनि के लिए काले वस्त्र होते हैं और मकर राशि भी शनि का प्रतिनिधित्व करती है, इसलिए काले वस्त्र का मकर संक्रांति की देवी ने धारण किया हुआ है। हाथ में भाला अस्त्र है और उसकी जो अवस्था है वो वृद्धावस्था में दिखाई पड़ती है। जो अन्न का भक्षण होता है मकर संक्रांति के दिन, वह खिचड़ी का भक्षण करते हुए यह देवी आ रही है और दुर्वा की सुगंध से अभिभूत वह ओतप्रोत है, ऐसा भी हमें दिखाई देता है। उसके इस वर्ष के वर्णन में और एक महत्वपूर्ण चीज़ है कि हल्दी का तिलक लगाया है। गुरु का इस वर्ष बहुत प्रधानता है और हल्दी का तिलक लगाने के कारण और इसी के कारण हम लोगों को भी पूरे वर्ष तक हल्दी का तिलक लगाने से गुरु ग्रह की कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होगा। आभूषण भी स्वर्ण आभूषण धारण किए जो गुरु ग्रह को प्रतिनिधित्व करते हैं। संक्रांति का जो स्वरूप है वह उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर गमन कर रही है और नैऋत्य कोण की ओर देख रही है। कुल मिलाकर यदि हम इसके नाम का उच्चारण करें तो इसका वार नाम घोरा और नक्षत्र नाम महोदरी हमें पंचांगों में प्राप्त होता है। कुल मिलाकर यह मकर संक्रांति 15 जनवरी को जो महापर्व रहेगा, पुण्यकाल रहेगा, दान का समय रहेगा, सूर्योदय से सूर्यास्त तक रहेगा और इस दिन किए गए दान से हमें पूर्ण वर्ष भर के लिए कल्याण, शरीर आरोग्यता, तरक्की और हमारे जीवन का जो भी मनोकामना है उसकी इच्छाओं की पूर्ति के लिए सूर्य की कृपा, गुरु ग्रह की कृपा और शनि ग्रह की विशेष रूप से कृपा हमें इस दिन प्राप्त होगी।